दोस्तों welcome back to the channel Srishti study point. और आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश की शिक्षा व्यवस्था के बारे में, क्योंकि आपको पता है कि यूपी में पिछले एक वर्ष से तो कोई भी किसी भी स्तर के जो अध्यापकों की भर्ती का नोटिफिकेशन जारी अभी तक नहीं हुआ है। ये आप सभी को पता है, क्योंकि आप देखिए कि प्राइमरी में भी लगभग दो साल पहले भर्तियाँ हुई थी और ये टीजीटी पीजीटी की बात करूँ मैं तो इसका पिछली साल नोटिफिकेशन आया था और असिस्टेंट प्रोफेसर का भी जो है, यानी कि एडवर्टाइज नंबर इक्यावन का पिछली साल नोटिफिकेशन आया था, फॉर्म भरे गए थे। ये एडिट कॉलेज की बात कर रही हूँ मैं, गवर्नमेंट कॉलेज की बात नहीं कर रही हूँ इस समय। और लेकिन इनका अभी तक पेपर नहीं हुआ। पेपर क्यों नहीं हुआ और क्यों जो है वैकेंसी रुकी हुई है, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पर न्यूज़पेपर में खबर छपी है, थोड़ी सी ऐसा लग रहा है कि जिस विषय पे हम बात करना चाह रहे हैं तो उसकी जो है प्रोसेस थोड़ी तेज़ हुई है। शिक्षा आयोग के लिए कई बड़े कतार में, बड़े कतार का मतलब क्या है कि कुछ लोग जो हैं, जब आपको पता है कि गवर्नमेंट की ये मंशा है कि प्राइमरी से लेकर हायर तक की टीचर्स की जो वैकेंसी हो उसके लिए एक एक ही आयोग बनाएंगे, जिसका नाम इन्होंने रखा है उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग। ये एडेड कॉलेज की बात कर रही हूँ मैं, अशासकीय मान्यता प्राप्त जो होते हैं उनके बारे में। और जो गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं उनकी भर्तियाँ आप सभी को पता है यूपीपीएससी कराती है, लेकिन इसकी भी अभी भर्तियाँ नहीं आई हैं, बच्चे इसको लेकर भी परेशान हैं। तो इसको लेकर है कई बड़े कतार में, मतलब ये जो आयोग है उसकी बनने की सुगबुगाहट जो है हल्की हल्की शुरू हो गई है, या ये कह सकते हैं गठित होने की कवायद जो है हल्की सी तेज हो गई है, जिस हिसाब से खबर में दिया है। प्राथमिक से लेकर उच्च शिक्षा तक के संस्थानों में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग गठन करने की कवायद तेज हो गई है। इसके गठन से संबंधित संशोधित प्रस्ताव कैबिनेट की अगली बैठक में पेश की जाने की संभावना है। इस बीच आयोग के अध्यक्ष पद के लिए कई दिग्गजों में के बीच जोर आजमाइश तेज हो गई है। कुछ दिनों पहले अपर मुख्य सचिव पद से सेवानिवृत्त एक आईएएस अफसर का नाम ज़्यादा चर्चा में आया था कि अध्यक्ष पद के लिए अध्यक्ष इन्हें बनाया जाएगा। प्रदेश में सहायता प्राप्ति लिखा है, देखिए सहायता प्राप्त इंटरमीडिएट कॉलेज में प्रधानाचार्य, प्रवक्ता और सहायक अध्यापकों की नियुक्ति के लिए उत्तर प्रदेश माध्यमिक सेव शिक्षा सेवा चयन बोर्ड है इस समय, ठीक है। ये टीजीटी पीजीटी की भर्तियां करता है। इसी तरह सहायता प्राप्त डिग्री कॉलेज के लिए प्राचार्य और असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर नियुक्ति के लिए उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग इस समय है। दोनों के ही कार्यालय जो है आपको पता है सभी को प्रयागराज में है, और नए आयोग गठित होने के बाद इन दोनों भर्ती संस्थाओं का वजूद जो है समाप्त हो जाएगा और एक आयोग बन जाएगा, आप सभी को पता है। नए आयोग में अध्यक्ष क्या होगा, अध्यक्ष का एक पद होगा और इसके साथ साथ प्लस ग्यारह जो होंगे वो सदस्य होंगे, यानी कि टोटल बारह लोग होंगे इसमें। बहुत बड़ा ये आयोग होगा, ठीक है। इससे ज़्यादा सदस्य अभी तक किसी आयोग में नहीं रहे हैं। शासन स्तर पर इस बात की सहमति बन गई है कि नए आयोग का कार्यालय लखनऊ में ही होगा, ये बता दिया इन्होंने। भावी आयोग के महत्व को देखते हुए उसके अध्यक्ष के नाम की चर्चा भी शुरू हो गई। वैसे तो कई सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी और पूर्व कुलपति इस पद की दौड़ में हैं, लेकिन शासन के कई अहम विभागों में रहे सेवा निवृत्त भी इस दौड़ में आई ए आगे हो गए हैं। तो यानी कि अब आप समझ जाइए कि यहाँ पर 12 सदस्य की जो मतलब एक अध्यक्ष और 11 सदस्यों की नियुक्ति के लिए कवायद जो है शुरू हो गई है, जिस हिसाब से ये न्यूज़ दी गई है। और अगर नहीं हुई है होगी तो शुरू होने वाली होगी, क्योंकि न्यूज़ जो होती है वो लगभग काफ़ी हद तक सही होती है, न्यूज़पेपर की जो न्यूज़ होती है, ऐसा नहीं है कि मनगढ़ंत हो। और आपको ये भी पता है कि 24 जुलाई, आज है 24 जुलाई, तो सुनवाई हुई होगी असिस्टेंट प्रोफेसर वाली, एडवर्टाइज नंबर इक्यावन वाली, इसकी परीक्षा कराने को कि पुराने आयोग से ही कराई जाए। और सरकार कह रही है कि हम नए आयोग से ही परीक्षा कराएंगे, चाहे उसके फॉर्म भर चुके हों। और जो नए फॉर्म निकलेंगे, चाहे वो टीईटी के हों, चाहे टीजीटी पीजीटी हों, इन सब के जो हैं जब नया आयोग बन जाएगा तभी फॉर्म निकलेंगे। उन्हें क्लियर ये बात कही है। तो देखिए आज क्या हुआ होगा सुनवाई में, इसके बारे में जो भी न्यूज़ मिलेगी मैं आपको अपडेट कर दूंगी। अभी तक मुझे कोई ऐसी न्यूज़ नहीं मिल पाई है कि अगली डेट लगी है या कुछ इसकी निर्णय आया है, ठीक है। तो <clears throat> मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी तो कोई निर्णय तो आया नहीं होगा, जहाँ तक अगर निर्णय आता तो काफ़ी बात जो है आगे तक पता चलती। देखते हैं क्या है न्यूज़ में कि आज 24 जुलाई को क्या हुआ होगा। तो यही कारण है कि उत्तर प्रदेश में जो है शिक्षकों की भर्तियां अभी नहीं निकल रही हैं, केवल नए आयोग की वजह से ही अटकी हुई हैं। दोस्तों आपको बता दूं, जब तक ये नया आयोग नहीं बनेगा तब तक मुझे ऐसे ही लगता है कि सरकार की मंशा नहीं है कि भर्तियां निकाले। लेकिन आप देखिए 2024 का इलेक्शन भी है, इस चीज़ को भी दिमाग में रखिए, मद्देनज़र रखने की ज़रूरत है, है ना। तो नया आयोग कब तक बन पाएगा, फिर भर्तियां कब तक निकलेंगी, तो ये जो है एक तो आज की डेट 24 जुलाई में क्या हुआ ये पता चलेगा, और दो चार दिन में थोड़ा बहुत क्लियर अवश्य होगा कि क्या कंडीशन है। 2023 आधा तो चला ही गया है, तो आप खुद भी सोचिए कि कम टाइम है, तो कोई ना कोई निर्णय तो गवर्नमेंट ज़रूर लेगी, क्योंकि 2024 का इलेक्शन भी सामने है, है ना। तो ये सब कारण है उत्तर प्रदेश में वैकेंसी नहीं आई है, जबकि बिहार में बहुत सारी टीचर्स की वैकेंसी है। जो बच्चे एलिजिबल होंगे उन्होंने इसको फॉर्म भरा होगा, और अगर आपको यूपी में जॉब अभी वैकेंसी नहीं निकल रही है तब तक आप बिहार का फॉर्म दीजिए। क्या पता आपके जो कहते हैं ना कि हमारे भाग्य में जहाँ का पा, दाना पानी लिखा है वहीं मिलेगा, तो हो सकता है बिहार का दाना पानी लिखा हो। तो जो बच्चों ने फॉर्म भरा है, जिनने सी टी ई टी जिनका होगा, तो वो तो ऑल इंडिया लेवल के उन्होंने फॉर्म भर, ऑल इंडिया लेवल में कोई भी बिहार में पी आर टी वाली प्राइमरी लेवल वाली वैकेंसी आई थी उनको भर दिया होगा। और T G T P G T में तो भाई केवल किसने भरा होगा, बिहार वाले बच्चों ने ही भरा है, क्योंकि उन्होंने एस टेट वाली जो थी वो बाउंडेशन लगा दी थी, और एस टेट केवल बिहार में ही हुआ था। तो T G T P G T तो बिहार से बाहर वाले बच्चों ने नहीं किया होगा, लेकिन पी आर टी के लिए आप सभी लोग एलिजिबल रहे होंगे। तो वीडियो अगर अच्छी लगी है, जानकारी भरी लगी है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपडेट मिलता रहता है आपको। सब्सक्राइब करने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं है और ना ही कोई इसमें और कोई इशू है, बस रेड बटन आपको दबाना है और आपको अपडेट मिलता रहेगा। मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। सब्सक्राइब करके ही जाइएगा दोस्तों।